हेलो, मैं चंद्रिका राजपूत Gopinath Kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे दूधपाक। दूधपाक बनाने के लिए हम एक बाउल में दो चम्मच बासमती चावल लेंगे। आप कोई भी चावल ले सकते हो, पर बासमती चावल अच्छा रहेगा। तो यहाँ हमने एक लीटर दूध के सामने दो चम्मच बासमती चावल लिया है। अब दूसरे बाउल में हम चीनी लेंगे। तो हमें चीनी छः चम्मच लेनी है। तो ये नाप हमारा एकदम सही है कि एक लीटर दूध, छः चम्मच चीनी और दो चम्मच चावल। और दूध भी हमें अमूल गोल्ड फुल फैट वाला आता है, वही लेना है। अब हम चावल को दो बार अच्छे तरीके से धो लेंगे। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करके भीगने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट तक इसको भीगने देना है। 10 मिनट में चावल हमारे भीग जाएँगे। तो अब इसको हम साइड पर रखते हैं। अब हम एक कुकर लेंगे, क्योंकि ये हैवी बॉटम वाला है इसलिए कुकर लिया है। आप नॉन स्टिक कढ़ाई या कोई भी जो जिसका बॉटम हैवी हो वो ले सकते हो। इसमें पानी थोड़ा ऐड करके हम कुकर को गीला कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें दूध ऐड कर देंगे। ऐसे पानी से हमें कुकर को गीला करने से दूध ये चिपकेगा नहीं, इसलिए हम गीला कर ले तो अच्छा है। अब इसको हम गैस पर रख देंगे। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और दूध को उबलने के लिए हम रख देंगे। तो हमने हाई फ्लेम पर दूध को रखा है तो थोड़ी ही देर में ये गर्म हो जाएगा और इसमें उबाल आ जाएगा। अब आप देख सकते हो इसमें एक उबाल आ गया है। अब हम इसमें जो हमने चावल भिगो के रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। तो इसमें से हम पानी निकाल के चावल ऐड कर देंगे और चावल भी आप देख सकते हो अच्छी तरह से वो भी भीग गए हैं। चावल का कलर चेंज हो जाता है, वो एकदम वाइट कलर के हो जाते हैं। तो ऐसे चावल को भीग कर ऐड करने से चावल का दाना टूटता नहीं है और चावल का दाना आपस में एक दूसरा चिपकता भी नहीं है, इसलिए चावल को हमें 10 मिनट भिगो के ही ऐड करना है। अब हम दूध को तब तक उबालेंगे जब तक चावल हमारा अच्छी तरह से पक ना जाए। अब आप जब इसको लो फ्लेम पर पकाएँगे तो ज़्यादा देर लगेगी। अगर आप हाई फ्लेम पर पका रहे हो तो इसको कंटिन्यू चलाते हुए।
पकाना है। अब हम देख लेंगे हमारा चावल अच्छी तरह से पक गया है या नहीं। तो इसको हम हाथ में लेके ऐसे देख लेंगे चावल अच्छी तरह से पक गया है। अब हम ऐड कर देंगे चीनी। तो चीनी हमें जब चावल अच्छी तरह से पक जाए इसके बाद ही ऐड करनी है, इस बात का हमें ध्यान रखना है। अब चीनी हमने ऐड की है तो इसका पानी बनेगा, तो इसलिए हमें पाँच मिनट और इसको उबालना है। मैंने अपनी चैनल पे दो और वीडियो दूधपाक के अपलोड किए हैं, वो आप देख सकते हो। वो दोनों अलग-अलग तरीके से बनाया है और ये दूधपाक भी मैं अलग तरीके से बना रही हूँ। तो आप, आपको जो पसंद आए वो टाइप का आप दूधपाक बना सकते हो। पर एक बार आप तीनों दूधपाक देख लेना, तीनों अलग-अलग है। इसमें हमने ना तो मिल्क पाउडर ऐड किया है, ना हमने काजू बादाम की पेस्ट ऐड की है। ये दूधपाक हमने बिल्कुल हमने जैसे ओरिजिनल रीत से बनता है वैसे बनाया है। अब हम इसमें इलायची और जायफल ऐड कर देंगे। इलायची का मैंने पाउडर कर लिया है। अब हम जायफल को भी हम ग्रेट कर लेंगे। तो इसमें हम और कुछ ऐड नहीं करेंगे, कोई भी ड्राई फ्रूट हम और नहीं लेंगे, सिर्फ इलायची पाउडर और जायफल दो ही हम लेंगे। आप चाहो तो इसमें चारोली भी ऐड कर सकते हो, पर मैंने यहाँ चारोली नहीं ली है। अब हम ये इलायची का पाउडर और नटमेग का पाउडर दूधपाक में ऐड कर देंगे। नटमेग का पाउडर दूधपाक में ऐड करने का रीज़न ये है कि ये हमें टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है और दूधपाक को हजम करने में भी ये हेल्प करता है। तो आप ज़रूर नटमेग का पाउडर इसमें दूधपाक में ऐड करना। अब हमारा दूधपाक रेडी हो गया है। दूधपाक को हमें गर्म ही पीना चाहिए, गर्म ही हमारे सेहत के लिए अच्छा है। और आप चाहो तो इसे ठंडा करके भी यूज़ कर सकते हो। अब हम ये दूधपाक बाउल में सर्व करेंगे। हम इसलिए चार बाउल में सर्व करेंगे कि आपको पता चले कि एक लीटर दूधपाक का कितना दूधपाक बना है। तो आप देख सकते हो ये चावल भी कितना खिला खिला है और दाना हमारा टूटा भी नहीं है।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना ताकि मेरा जो नया वीडियो आए इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। फिर मिलेंगे हम एक नए रेसिपी के साथ। तब तक खाओ, पियो और खुश रहो।